हेलो एवरीवन, हम अपने प्रीवियस वीडियो में फ़्लो चार्ट को अच्छे से समझ चुके हैं। तो आ, मैंने ये कहा था कि हम अपने नेक्स्ट वीडियो में एक फ़्लो चार्ट का एक बड़ा सा क्वेश्चन करेंगे, ठीक है, जिससे आपको थोड़ा आइडिया लग जाएगा, मतलब आप काफ़ी फैमिलियर हो जाओगे इस टॉपिक के साथ। तो हमारे पास जो प्रॉब्लम है वो है ATM Transaction. जब हम ATM में जाते हैं तो मेनली हम क्या ट्रांजेक्शन करते हैं, हम विड्रॉल करते हैं अमाउंट, ठीक है, मतलब पैसे हम ATM से निकालते हैं। तो हमें तो ये दिखता है कि हमने कार्ड डाला, अपना इनपुट एंटर किया, मतलब कि हमें जितने पैसे निकालने वो, और अपना ट्रांजैक्शन पिन एंटर किया, और इसके बाद फिर हमारे पैसे मिल गए। पर ATM के अंदर बहुत सारी प्रोसेसिंग होती है, पीछे ATM के बैकएंड पे बहुत सारी चीज़ें चलती रहती हैं। तो वो किस तरीके से काम करता है, मतलब अगर आपको कह दिया जाए कि आपको एक ATM डिज़ाइन करना है, आपको एक ATM बनाना है, तो आप उसके लिए क्या एल्गोरिदम बनाओगे? तो उस एल्गोरिदम पे हम एक फ़्लो चार्ट बनाने वाले हैं, ठीक है। तो ये फ़्लो चार्ट थोड़ा सा बड़ा होगा, तो मैं पहले ड्रॉ कर लेता हूँ और उसके बाद आपको स्टेप बाय स्टेप इसे मैं एक्सप्लेन करूँगा। ओके ओके तो ये है हमारा फ़्लो चार्ट। तो इसको मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। तो सबसे पहले हमारा जो एल्गोरिदम है वो स्टार्ट हो रहा है। तो स्टार्ट के लिए हम इस वाले शेप को यूज़ करते हैं, इस ओवल शेप को, और इसमें हम लिखते हैं स्टार्ट। तो यहाँ से हमारा एल्गोरिदम स्टार्ट हुआ है। आते ही हम सबसे पहले क्या कहेंगे कि इंसर्ट ATM कार्ड, यूज़र को कि आप अपना कार्ड जो है ATM मशीन में डालो। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप जो होगा, यहाँ पे हम इनपुट ले रहे हैं, इसलिए हमने यहाँ पर रोम्बस वाला शेप यूज़ किया है। तो इनपुट में हम कहेंगे take card number as input, मतलब हमें अब कार्ड नंबर को इनपुट में लेना है। कार्ड नंबर क्या होता है, जो हम पिन नंबर नहीं डालते, जो हमारे ATM का पिन होता है फोर डिजिट्स का, वो पिन हम एंटर करने के लिए कह रहे हैं यूज़र को। वो हमें एंटर, मतलब वो पिन यूज़र ने डाल दिया। अब इसके बाद हमें चेक करना है क्या वो पिन सही भी है या नहीं। तो यहाँ पे हमें एक डिसीज़न लेना है। तो डिसीज़न लेने के लिए हम अपना डायमंड शेप यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास एक डिसीज़न होगा, मतलब एक कंडीशन हमें चेक करनी होगी कि क्या कार्ड वैलिड है या नहीं, ठीक है। तो इस कार्ड वैलिड ये एक कंडीशन लगा दी। अब यहाँ से दो केसेस हो सकते हैं, या तो यूज़र ने सही पिन एंटर किया होगा, ठीक है, तो अगर सही एंटर किया होगा तो हम येस वाले कंडीशन पे आ जाएंगे, और अगर गलत एंटर किया होगा तो हम नो पे आ जाएंगे। तो अगर हम नो पे आ गए तो हमारे पास हम क्या करेंगे कि यूज़र को स्क्रीन पे एक चीज़ दिखा देंगे, मतलब एक मैसेज दिखा देंगे कि कार्ड इज़ नॉट वैलिड, आपने जो पिन एंटर किया वो वैलिड नहीं है। तो इस तो हमारा प्रोग्राम वहीं पे ख़त्म हो गया, तो मतलब एंड कर दिया हमने, हमारा एल्गोरिदम वहाँ पे ख़त्म हो गया, ठीक है। पर अगर उसने कार्ड नंबर जो है, मतलब पिन नंबर जो है वो सही डाला था, अब सही डाला था तो हम उससे अगला इनपुट लेंगे और अगले इनपुट में हम उसे कहेंगे कि आपको जितना अमाउंट विड्रॉ करना है वो बता दो, ठीक है, आपको कितने पैसे निकालने हैं वो बता दो। तो वो यहाँ पे हम इनपुट ले रहे हैं, तो इसलिए हमने यहाँ इसको रोम्बस वाला शेप यूज़ किया है। अब जितना इनपुट इनपुट लिया हमने, अब यहाँ से भी हमें एक डिसीज़न लेना है। सपोज़ मेरे अकाउंट में इस वक्त पाँच हज़ार रुपये हैं, ठीक है? और मैं विड्रॉल करने गया ATM में और मैंने वहाँ पे इनपुट में डाल दिया कि मुझे सात हज़ार रुपये निकालने हैं तो क्या ये पॉसिबल है? नहीं। वो आपको दिखा देगा एक मैसेज कि इनसफिशिएंट बैलेंस, आपके अकाउंट में उतना बैलेंस है ही नहीं जितना आप विड्रॉ करना चाह रहे हो, ठीक है? तो यहाँ पे जब उसने ये बता दिया कि उसे कितना अमाउंट विड्रॉ करना है, जैसे कि मैंने कहा था फाइव थाउजेंड उसके अकाउंट में है और सेवन थाउजेंड मैं यहाँ पे निकालने गया हूँ, तो सपोज़ मैंने यहाँ पे एंटर कर दिया सेवन थाउजेंड, ठीक है? अब मेरे को चेक करना है कि क्या जो विड्रॉल अमाउंट एंटर में आया है, जो यूज़र ने एंटर किया है विड्रॉल अमाउंट, अगर वो विड्रॉल अमाउंट, सॉरी मैंने यहाँ कंडीशन गलत लिख दी है एक, ये ग्रेटर देन इक्वल टू नहीं स्मॉलर देन इक्वल टू होगा। तो अगर विड्रॉल अमाउंट जो जो भी आया है वो छोटा है मेरे अभी के अकाउंट बैलेंस से या फिर बराबर है मेरे अकाउंट बैलेंस के, तो मैं येस वाले केस में यहाँ आ जाऊँगा, वरना नो वाले में यहाँ। मैं दोबारा से अपनी बात बोलता हूँ, मैंने क्या कहा कि दो कंडीशंस हैं यहाँ। हो सकता है पहला केस क्या हो सकता है कि मेरे अकाउंट में पाँच हज़ार थे और मैं पाँच हज़ार ही निकालने आया हूँ, तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो मैंने विड्रॉल अमाउंट एंटर किया है और जो मेरा बैलेंस अमाउंट है, मतलब अकाउंट बैलेंस है, वो दोनों इक्वल है, तो इसलिए मैंने यहाँ इक्वल लिखा है। तो अगर ऐसा केस हो, या दूसरा केस क्या हो सकता है कि जो मैंने विड्रॉल अमाउंट एंटर किया है और जो मेरा अकाउंट बैलेंस इस वक्त है वो मेरा विड्रॉल अमाउंट जो छोटा हो, सपोज जैसे ये चार हज़ार हो गया और ये छोटा है मेरे करंट अकाउंट बैलेंस से, तो इन दोनों केसेस में हम कहेंगे कि आप विड्रॉ कर सकते हो। तो येस, अगर येस होता है तो हम यहाँ आ जाएंगे, अगर नो होता है तो हम इस तरफ आ जाएंगे और यहाँ एक मैसेज शो कर देंगे यूज़र को कि इनसफिशिएंट बैलेंस, आपके पास उतना बैलेंस है ही नहीं जितना विड्रॉल कर रहे हो, और यहाँ हमारा प्रोग्राम ख़त्म हो जाएगा। लेकिन अगर येस होता है, ठीक है, अगर इन दोनों में से कोई एक कंडीशन सेटिस्फाई कर जाती है तो फिर हम नीचे आएंगे और अब हम क्या करेंगे, अपने अकाउंट बैलेंस को उनके मतलब जो यूज़र निकालने आया है पैसे उसके अकाउंट बैलेंस को अपडेट करेंगे। जैसे आप जब भी पैसे निकालने जाते हो तो पैसे निकालने के तुरंत बाद आपके पास एक मैसेज आ जाता है कि आपके अकाउंट से इतने पैसे निकल चुके हैं और इतने बचे हैं। तो वो कैसे होता है, वो आपको कैश देने से पहले ही अपडेट कर दिया जाता है, ठीक है। मतलब जब मशीन से आपका कैश आ रहा होता है तभी वो पीछे सर्वर पे, जहाँ बैंक का सर्वर है, वहाँ अपडेट कर देते हैं। तो वो काम हमें यहाँ करना पड़ेगा। तो हम कह रहे हैं कि अपडेट करेंगे अकाउंट बैलेंस को as account balance is equals to account balance minus withdrawal amount. मतलब कि जितना पैसा आपके पास पहले से था वो अकाउंट बैलेंस, उसमें से मैंने माइनस कर दिया जितना पैसा भी मैंने निकाला है, विड्रॉल अमाउंट जो मैंने निकाला है, और उसको आपके अकाउंट बैलेंस में सेव कर दिया, ठीक है। तो अपडेट कर देंगे और इसके बाद फिर हम क्या कहेंगे, यूज़र को एक मैसेज दिखा देंगे, transaction completed, take your cash, आपका ट्रांजेक्शन कंप्लीट हो चुका है, आप अपने पैसे ले लो, और फिर यहाँ पे हमारा प्रोग्राम एंड हो जाएगा, ठीक है। तो I hope आपको ये पूरा क्लियर हुआ होगा कि किस तरीके से हमारा ATM वर्क करता है, ठीक है।
इसके पीछे मतलब इसमें और भी चेक होते हैं ATM में, बट आप ओवरऑल एक एल्गोरिदम की अगर बात करें तो ये ATM algorithm आप कंसिडर कर सकते हो इसको एज ए ATM algorithm, ठीक है। तो I hope ये वाली चीज़ क्लियर हो गई है। और हम अपने नेक्स्ट वीडियो के अंदर से अब Python स्टार्ट करने वाले हैं। Python स्टार्ट करने से पहले आपको एल्गोरिदम और Flowchart की नॉलेज होना ज़रूरी था, ताकि जब हम Python में कोड करेंगे तो वहाँ पे मैं आपको जब कोई एल्गोरिदम समझाऊंगा तो मैं Flowchart के थ्रू समझाऊंगा या फिर मैं आपको सूडो कोड में लिखकर समझाऊंगा, तो वहाँ पे वो चीज़ आपको क्लियर होनी चाहिए, ठीक है। तो I hope ये दोनों टॉपिक्स क्लियर हैं। अब हम अपने नेक्स्ट वीडियो से Python स्टार्ट करेंगे। So thank you so much.